हेलो गाईची अल्कम पेक मैं चानल भरती पजाज चले देखते हैं कि निप्टे अन्बैंक निप्टे कहां पूमेंटम कर सकती है किश पॉइंट पर बाइंट शेल के लिए प्लान करना अगर मार्केट को अपनी गैप अप हो तो क्या करें गपना होती है अगर मार्केट फ् कलर है वो ग्रीन है में अभी यहां पर रेड कंडल बनते हुए देखे गा और इसके क्लोजिंग में भी 43,500 के नीचे दे सकता है अगर 43,500 के नीचे इसके क्लोजिंग हो गई तो इसमें सेलिंग फिर अगें नेक्स्ट विक में हापस सेलिंग मार्केट हमें देखने के करना है अभी हम लोग 15-minute कंडल में देखेंगे तो कल हमें कहां पर बाइंट शेल के लिए प्लान करना है अभी हमें समझ में आगा अभी हम देखेंगे मार्केट फ्लैट ओपिन हुआ हम लोग का जैसा प्लान था कि हम लोग सेल अभी करेंगे जब इसके नीचे 5-minute कंडल क क्लोच करेंगा और उसके लोग का ब्रेक डाउन करेंगे तो फिर हम लोग सेल करेंगे तो भी में देखेंगे है यहां पर रेड कंडल क्लोच लेकिन इसका लोग ब्रेक डान नहीं किया क्यों मैं बोलती हुं किằng कि जो candle का closing है उसके closing candle का low breakdown होना चाहिए अगर buying तरफ देख रहा है तो जो भी green candle close करे उस candle closing candle के high का breakout होना चाहिए तो भाइंग करेंगे यहाँ पर देखेंगे candle close किया बहुत सारे जो smart होते हैं वो candle close किया और sale करना start कर देते नहीं candle close किया इसके low breakdown होगा तो ही selling के लिए हमें confirmation मिलेगा यहाँ पर देखेंगे candle close तो किया और यहाँ पर धड़ा-धर market फिर upper side में अगें निकल गया यहाँ पर जैसा हम लोगा selling zone है 44,000 से लेकर के 43,800 यह हमारे लिए भी selling zone है इस point में कहें से भी एक red candle मिल जाए 15 मिनट में हमें बस sale के लिए प्लान करना है इहाँ पर देखेंगे इहाँ पर फ्रेश candle red candle close किया इसके low का breakdown किया इहाँ से बड़ी move तो नहीं हुआ एक छोटा शपवाइंट्स कैप्चर हो पाया candle stick follow करके यहाँ पर trade कियोंगे तो 835 के something यहाँ पर sale हुआ लोगा हुआ है तो 670 का something यहाँ पर low लगा हुआ है तो लगभाग यहाँ पर 100.5 points मिल पाएं बहुत बड़ी move तो नहीं मिला क्योंकि market अभी range में trade कर रहा अप और डाउन दोन तरब का move मिल चुका है अभी market sideways हो रहा sideways के बाद एक trend market हमें देखने के लिए मिलेगा और बहुत जल्द मिलेगा यहाँ पर कल weekly candle close होगा में भी यहाँ पर Monday को या today को एक trending market हमें देखने के लिए मिलेगा expectation है कल हम लोग market में sideways market ही expect करें क्योंकि यहाँ पर दो दिन ही market sideways हुआ है तो एक दो दिन और हमें sideways market मिलेगा फिर इसके बाद trending market हमें मिल सकती है तो कल हमारा trade-off plan क्या होना चाहिए अभी हम लोग 44,000 के उपर ही buying करेंगे यह हमारा buying label है में भी किसी कारण वास gap opening हो जाया या फ्लैट open होकर के धड़ा-धर market उपर निकलना लगता है और 44,000 के उपर तभी करेंगे जब market a swing breakdown कर देगा 43,500 के नीचे एक red candle close कर देगा 5 minute के और candle close करने के बाद उसके low का breakdown करेगा तो ही हम लोग sale करेंगे यह 200 point का trapping जो नहीं इसमें buying नहीं करना है नहीं sale करनी है अभी हम लोग sale phrase तभी करेंगे जब 43,500 के नीचे red candle close करके breakdown करेगा तो sell करेंगे और 44,000 के उपर higher affirmation बनाएगा तो हम लोग buying करेंगे एक completely 400-500 points का range है लेकिन completely एक volatility zone होने वाला है बार बर हमारा ACL खाएगा points मिलेगा नहीं 2-3 ACL जागा और कुछ नहीं फिर day end तक हम लोग guild के साथ अपना setup close करेंगे उससे based है हम लोग इस 500 point में trade प्लान ना करें जब तक हमा मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चानल को भी सब्सक्राइब कर दे and daily analysis and learning video पाने के लिए well nutrition को भी जड़ूर प्रेस करें बहुत बड़ा gap up and gap down opening के बाद हमें at least 15 minute candle close होने देना है इसके बाद ही में trade के लिए प्लान करना है मैं बार बार बुलती हूं बहु कंडल में यहां पर देखेंगे red candle close किया हम लोगों नहीं पर बाइंग के लिए तभी प्लान किया था जब फ्रेस बाइंग तभी होगी जब बैंक सोरी निफ्टी फिप्टी उनीस तेजार पांसों पचास की उपर higher higher formation मनाएगा तो एक यहां पर फ्रेस बाइंग होने का च अभी 15 मिनट कंडल में देखेंगे तो हमें clearly समझ में आगा market यहां पर थोड़ा सा gap up opening हुआ हम लोग इसे flat account करें day high था उसके पास gap up opening हुआ 5 मिनट यहां पर candle देखेंगे तो ए बहुत बड़ी candle है और इसके breakdown पर trade करना हमारे लिए बहतर नहीं है यहां पर देखेंगे high ज हम लोग निफ्टी 50 में में कम ज्यादा से ज्यादा 35-40.3 अश्टपलोस प्लान करते हैं यह बड़ा अश्टपलोस हो जाता है तो इसके breakdown को हमें trade प्लान करना ही नहीं है और यहां पर देखेंगे तो निफ्टी 50 में आज को trade मिला भी नहीं है आज का जो डेलो लगा हुआ है यह लो लगा हुआ है 19,375 के सम्थिंग का अगर 19,375 के निचे 5-minute rate करेगा हम लोग सेल करेंगे टार्गेट इसके निचे बहुत बड़ा है 225-230 का सम्थिंग टार्गेट एक बड़ा टार्गेट है लगा है यहां पर 1500 पॉइंट का टार्गेट है एक अच्छा पॉइंट यहां पर एक अच्छा रेंज है तो अगर इसका ब्रेकडाउन होती है तो अगर कल बैंक निफ्टी इसको support करता है तो इसमें एक अच्छा सेलिंग मार्केट हमें देखने के लिए मिलेगा और निफ्टी ज्यादा फास्ट डाउंसाइड में मूब करेगा तो हम लोग एक अच्छा पांट स्कैप्चर कर पाएंगे लेकिन इंप्रोटेंट है फ्लैट ओपनिंग होने के बाद 375 की निची एक 5 मिनेट रेट कंडल क करना चाहिए रोट के लोग का ब्रेकडाउन करेगा तो ही हम लोग यहां पर सेल के लिए प्लान करेंगे वाइंग हम लोग फ्रेच्ट अभी करेंगे जब 19,000 पांसो पचास की उपर हाईर है फ्रमेशन बनाएगा तो बाइंग करेंगे यह जोन ट्रेपिंग जोन है इस ज लोग का ब्रेक्डाउन करती तो फिर हम लोग सेल के लिए प्लान कर सकते हैं बहुत बड़ा क्याप अपनिंग के बाद हमें प्राइस सेक्षन के लिए वेट करना है एक लिस्ट 15